। क्या आप में इंडिरस्ट्री बे हो रहे हैं एंटी-मोर्टम और पोस्टमोर्टम इस्पेक्शन के वारे में जानते हैं। अगर नहीं जानते तो आप यह वीडियो देखते रहे हैं। नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अख्यल और आप देख रहे हैं Food Technologist और आज का हमारा टॉपिक है पॉस्टिमोटम इंस्पेक्शन एंटिमोटम इंस्पेक्शन अगर मैं बात करूं एंटिमोटम इंस्पेक्शन की एंटिमोटम इंस्पेक्शन सबसे पहला स्टेप है एक मीट इंडस्टी के लिए जिसमें वह एनिमल को अच्छी तरह से कि वो एच एनड ऐवरी अनिमल को अच्छी तरह से चेक और उसे तीन सोय करें और उसे तीन कैटेगरी में कैटेगराइज करें पहले करते समय जो ती Design को हल tiet कोई any health problem है कि नहीं या कोई injury है कि नहीं अगर नहीं है तो वो fit for slaughter के कख्ष में डाल देते हैं हमसे animal को second category है हमारी unfit for slaughter unfit for slaughter से आपको सिधा ही पता लगता है को कोई animal unfit है उसकी health अच्छी नहीं है माइक्रोबियल ग्रोथ है एन इंजरी है उसे unfit for slaughter में डाल दिया जाता है suspect for slaughter suspect for slaughter एक veterinary doctor के दोवारा check categorize की जाती है जिसमें वो confused होता है कि क्या वो slaughter के like है कि नहीं है इस case में उस animal को एक अलग कक्ष में ले जाकर उसे slaughter किया जाता है और बाद में उस पर post-mortem inspection करी आती है और बाद में categorize किया जाता है फिर से कि वो human consumption के लिए ठीक है कि नहीं है objective anti-mortem inspection के यही है कि हर एक animal को अच्छी तरह से inspect किया जाए उसे categorize किया जाए human consumption की तोर से देखा जाए कि वो खाने के like है कि नहीं है और अकेले अकेले animal को अच्छी तरह से inspect किया जाए और देखा जाए कि उस animal को proper rest time दिया गया है कि नहीं दिया गया है और फिर बाद आती है post-mortem inspection की post-mortem inspection एक ऐसी inspection है जो कि meat की slaughter होने के बाद जो बाद में inspection करी आती है उसे हम कहते हैं post-mortem inspection जो कि एक liberty के base पर करी आती है meat का sample लिया जाता है liberty में test किया जाता है और meat को चार categories में classify किया जाता है जिसमें पहली category है उसकी past, second है total contamination, third है partial contamination और fourth है conditionally past और हम बात करते हैं first category की जो की है past past मतलब की laboratory की दावरा चेक किया जाता है कि meat अच्छी तरह ठीक है human consumption के लिए बिलकुल fit है उसपे कोई microbial growth नहीं है source meat को हम pass कर दिया जाते हैं जो कि further processing के लिए जो की है packaging उसके बाद आती है second category fully contamination fully contamination मतलब fully contamination और total contamination fully contamination मतलब कि हमने meat जो slaughter किया है उसपे microbial growth हो गई है fit for human consumption नहीं रहा है उसपे कोई ना कुछ इन impurities add हो गई है तो उसे अलग कर दिया जाता है और उसे dump कर दिया जाता है और second category आती है हमारी partial contamination जो कि आप heading से ही समझ गए होंगे कि partial contamination का क्या मतलब है कि जानकि थोड़ा सी contamination हुई है ज्यादा contamination नहीं हो पाई है लेकिन वह human consumption के लिए ठीक नहीं है क्योंकि अगर उसे further processing के लिए डाद दिया गया तो वह fully contaminated हो जाएगा इसलिए उसे भी अलग कर दिया जाता और fourth category आती है हमारी conditionally pass conditionally pass एक ऐसी category है जिस पे नाई meat पे contamination होई होती है नाई पिल्क्रोथ होती है due to improper slaughtering की वाज़ा से उस meat को catagrase की जाता है इसका मतलब है कि उसमें जाना उस meat पे कोई microbial growth और contamination नहीं होती तो उस कारण से उस meat को pass कर दिया जाता है अगर मैं गाइस बात करूं उसके main objective जाना कि post-mortem के main objective ये बारे में तो इसका एक ही objective है कि वह human consumption के लिए बिल्कुल fit रहे और उस पे कोई भी bad health bad effect ना डाले human की health पर और गाइस यही था डिफ्रेंस post-mortem और anti-mortem inspection ये बारे में अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो आप लाइक करें सुस्क्राइब करें कोमेंट करें